Hello friends, Radhe Radhe, welcome to my channel. आज मैं आपको kanhaji की ऑरेंज कलर की पोशाक बना के दिखाती हूँ। इसमें हमने सबसे पहले पचास फंदे डाले, दस नंबर की सिलाई पे पचास फंदे डाले। उसके बाद हम पहली सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये हमारी सीधी साइड की सिलाई है, इसको हम वाइट कलर से उल्टा उल्टा बना लेंगे। इस तरह से हम बनाते हुए अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। अब हम अपनी सेकंड सिलाई पे आ गए। इसमें हम अपना कलर चेंज करेंगे। ऑरेंज कलर के वूल से हम पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा ही बनाएंगे। इसको भी इस तरह से दबाते हुए उनको अंदर उसको दबाते हुए हम पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना लेंगे। उल्टी उल्टी बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। अब हम अपनी थर्ड सिलाई पे आ गए। इसको भी हम उल्टी उल्टी बनाएंगे ऑरेंज कलर से ही। इस तरह से हमारी बॉर्डर की पट्टी बनेगी और ये हमारी एक फली इसमें भी दिखने लगेगी। अब हम अपने वाइट कलर को चेंज करेंगे, तो वाइट कलर से हम पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। इस तरह हम अपनी पांच सिलाइयाँ बॉर्डर के लिए बना लेंगे। सबसे पहले फंदे वाली और उसके बाद एक उल्टी, फिर दो सिलाई ऑरेंज से, अब दो सिलाई वाइट से। इस तरह हमारी पांच सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बन जाएंगी। अब हम अपनी सीधी सिलाई पे आ गए। सीधी सिलाई पे हम ऑरेंज कलर से बॉर्डर के आगे के बॉर्डर के पांच फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। पांच फंदे बनाएंगे उल्टे उल्टे। उसके बाद हम पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाएंगे। इस तरह से सीधे फंदे बनाएंगे और लास्ट के हम पांच फंदे बॉर्डर वाले फिर से उल्टे बनाएंगे। इस तरह से फिर से उल्टे बनाएंगे। अब हम अपनी उल्टी सिलाई पे फिर से आ गए। उल्टी सिलाई को हम पूरा उल्टा उल्टा ही बनाएंगे।
पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना लेंगे। इस तरह से करते हुए हम करीब करीब नौ सिलाइयाँ बना लेंगे, मतलब नौ फलियाँ बना लेंगे, अठारह सिलाइयाँ इस तरह से हम बना लेंगे। अब हम अपने फंदों को घटाएंगे। उल्टी सिलाई पे हम अपने फंदों को घटाएंगे। शुरू के बॉर्डर के पांच फंदे हमने बना लिए। अब हम दो का एक दो का एक करते जाएंगे। इस तरह से सारे फंदों को घटाएंगे। दो का एक, दो का एक, दो का एक करते हुए और लास्ट के फंदों को हम जो है बॉर्डर के लास्ट के फंदों को उल्टा उल्टा बनाएंगे। इस तरह पूरी सिलाई दो का एक दो का एक करते हुए कंप्लीट करेंगे। ये लास्ट के फंदे हैं, पांच फंदे हम उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब हम सीधी सिलाई पे आ गए। सीधी सिलाई पे हम शुरू के पांच फंदे बॉर्डर के वही उल्टे उल्टे बनाएंगे। अब हम पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाएंगे और लास्ट के पांच फंदे हम उल्टे उल्टे बनाएंगे। अब हम फिर से अपनी सीधी सिलाई पे आ गए, अपनी उल्टी सिलाई पे आ गए। अब अभी हम फिर से अपने फंदों को घटाएंगे। दो का एक दो का एक करेंगे। इस तरह से करते हुए हम करीब तीन बार अपने फंदों को घटाएंगे। फिर सीधी सिलाई पे वही पांच फंदे बॉर्डर के बनाए, पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाई और लास्ट के पांच फंदे फिर बॉर्डर के बनाए उल्टे उल्टे। उल्टी सिलाई पे फिर से हम लास्ट बार एक बार और घटाएंगे।
इस तरह से हम घटाते हुए पूरी सिलाई को बना लेंगे। अब हम सीधी सिलाई पे एक सिलाई सीधी बनाएंगे। शुरू के पांच फंदे बॉर्डर वाले बनाए, उसके बाद सीधी सिलाई को सीधा सीधा बनाया और लास्ट के पांच फंदे बॉर्डर के बनाए। अब हम अपनी उल्टी सिलाई पे आ गए। फिर से हम पांच फंदे बॉर्डर के बनाएंगे और इस तरह से हम अपने फंदों को आधे आधे कर लेंगे, दो दो भाग में डिवाइड कर लेंगे। हमारे कुल सोलह फंदे हैं, एक तरफ आठ हो जाएंगे, एक तरफ आठ हो जाएंगे। इस तरह से पांच फंदे बॉर्डर वाले और तीन फंदे और आ जाएंगे, इस तरह आठ फंदे हो जाएंगे। अब हम एक कंधे के ही आठ फंदे बनाना शुरू करेंगे। पहला फंदा उतार के लेंगे, पहले फंदे को उतार लेंगे, सीधे फंदे को, और तीन फंदे, दो फंदे और सीधे लेंगे। इस तरह तीन फंदे शुरू के सीधे हो गए और बाकी के फंदे हम उल्टे उल्टे लेंगे, बॉर्डर के, बॉर्डर वाले हैं। बॉर्डर वाले फंदे हमेशा उल्टे उल्टे ही जाएंगे। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बन जाएगी। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी उल्टी बन जाएगी। फिर हम सीधी सिलाई पे आ गए। पहला फंदा उतारेंगे, सीधा पहला फंदा उतार के दो फंदे और सीधे लेंगे और तीन फंदे उल्टे लेंगे बॉर्डर वाले। इस तरह से बनाते हुए हम करीब छः सिलाइयाँ, मतलब छः फलियाँ बनाएंगे, छः बारह सिलाइयाँ हो जाएंगी इस तरह से हमारी। हमने नौ के बाद घटाना, नौ फलियों के बाद घटाना शुरू किया था और छः फलियाँ ये हो जाएंगी। इस तरह से हमारा एक कंधा कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे कंधे को भी स्टार्ट कर लेंगे। उल्टी सिलाई पे वही उल्टे उल्टे सारे फंदे और सीधी सिलाई पे पांच फंदे बॉर्डर के और तीन फंदे सीधे सीधे।
इस तरह से हम अपनी वूल को दबाते हुए धागों के अंदर ही ले लेंगे और पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। इस तरह से पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना लेंगे। बाकी हम जो है इसको कट कर देंगे। हम सेम इसी तरह अपना दूसरा कंधा भी बना लेंगे। ये हमारे आगे का पल्लड़ तैयार हो गया। इस तरह से हमने तीन फलियां बॉर्डर में डाली और नौ फलियां उसके बाद डाली और छः फलियां इधर डाली आधे आधे फंदे करने के बाद। इस तरह से हमारी नौ और तीन बारह और छः अठारह फलियां कुल हो गई। अब हम अपने फंदों को उतार देंगे, बंद कर देंगे। इस तरह से हम पूरे फंदों को बंद कर देंगे। दो का एक, दो का एक करते हुए। दूसरी तरफ के भी फंदे हम इसी तरह से बंद कर देंगे। अब हम अपने पीछे पल्लड़ को भी ऐसे ही बनाएंगे, बिल्कुल पूरा उसी तरह से घटाएंगे तीन बार उसी तरह से बनाते हुए। और लेकिन इसका हम गला डीप नहीं बनाएंगे, गला हम इसको लास्ट तक बनाएंगे और लास्ट में केवल एक एक सिलाई पे ही गले को बीच में तीन फंदे हैं उनको घटा देंगे और एक एक सिलाई उसके बाद बनाएंगे। इस तरह हमारा बीच पीछे का पल्लड़ में गला बड़ा नहीं होगा।
और दोनों के कंधे हम जॉइंट कर देंगे। बस केवल सिलाई इतनी ही होनी है इसमें, केवल कंधे ही जॉइंट होने हैं, बाकी ओपन रहेगा पूरा ड्रेस। ये तीन फंदे बीच के घटाने के बाद केवल एक एक सिलाइयाँ भी ही आएंगी दोनों साइड से। इस तरह से हम अपने पीछे के पल्लड़ को भी कंप्लीट कर लेंगे। हम कंप्लीट करेंगे इस तरह से। और अब हम ये दोनों कंधों को इस तरह से दो का एक करते हुए बंद कर देंगे। ये पीछे का पल्लड़ भी हमारा इस तरह तैयार हो जाएगा और हम दोनों के कंधों को आपस में जोड़ सिलाई कर देंगे। इस तरह हमारा ड्रेस इस तरह बन गया। इस तरह से हमने दोनों पल्लड़ों को जोड़ के ये हमारा ड्रेस तैयार हो गया। हमने इसमें चैन स्टिच क्रोशिया से बना के डोरी डाली। अब हम इसमें पम पम लगाएंगे, जो मैंने इस तरह से ट्वेंटी बार इसको किया, रैप किया। उसके बाद इसको निकाल के इस तरह से बनाया मैंने कट करके। फिर इसको गांठ बांध दिया। के बाद कैंची से कट कर देंगे हम। इस तरह से हमारा पम पम तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स और लाइक भी करिए और बेल आइकन को दबाइए, जिससे जो भी न्यू नोटिफिकेशन है वो आपको मिले। इस तरह से हम कट, कट करके अपने जो चैन बनाई है हमने उसमें हम जॉइंट लगा देंगे और अपने कमर की तरफ से इसको जहाँ से हमने फंदे कम करना शुरू किए थे वहीं से हम इस तरह से डाल देंगे। ये हमारा ड्रेस बनके तैयार हो गया।